नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही इजी और टेस्टी Bundi Raita की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जब भी मन करे इजीली आप इसे बना सकती हैं। मेरे तरीके से बनाकर देखें, ये बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है। तो चलिए देख लेते हैं Bundi Raita कैसे बनाना है। इसके लिए सबसे पहले एक ब्लेंडिंग जार में मैंने दही ले लिया है। दही में थोड़ा सा पानी ऐड करें और इसे ब्लेंड कर लें। अब देख सकती हैं ये अच्छे से ब्लेंड हो चुका है। तो अब दही ब्लेंड कर लेने के बाद एक बड़े से बर्तन में हम दही डाल देंगे और बूंदी डाल देंगे। मार्केट में आपको बूंदी मिल जाएगा, आप अपने पसंदीदा कोई भी बूंदी लाकर यूज़ कर सकती हैं। बूंदी डाल देने के बाद इसमें हम चीनी, काला नमक, ड्राई रोस्ट किया हुआ जीरा पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर। धनिया पाउडर मैंने छोटे चम्मच से हाफ चम्मच यूज़ किया है। आप जितना तीखा खाती हैं उतना लाल मिर्च पाउडर ऐड करें और इसे मिक्स कर लें। तैयार है Bundi Raita. अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे आधे घंटे के लिए और फिर इसे आप सर्व कर लें। बहुत ही टेस्टी ये Bundi Raita बनकर तैयार होती है। आप इसे ट्राई ज़रूर करें। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक ज़रूर कर दें ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। Thank you, thanks for watching.